नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मेघा हिंदुस्तानी और आप देख रहे हैं the news launcher. दोस्तों, Kangana Ranaut हमेशा आपने देखा है उल जुनून बयान के लिए, उल जुलूल भाषणबाजी के लिए कितनी ज्यादा लोकप्रिय है। अभी हाल में उन्होंने नाविका कुमार को जो इंटरव्यू देखा था उसके बारे में मैं आपसे चर्चा की थी कि किस तरीके से Kangana Ranaut ने झूठे मूठे फैक्ट्स पेश कर दिए और ये दिखाने का प्रयास किया कि वो कितनी ज्यादा शिक्षित है और उन्हें राजनीति के बारे में कितना ज्यादा पता है। और ये सारे फैक्ट समझाते समझाते निष्कर्ष उन्हें ये निकालना था कि प्रधानमंत्री जी और भारतीय जनता पार्टी एक महान पार्टी है। बहरहाल आज भी Kangana Ranaut ने अपने बुद्धिमती का, एकदम बुद्धिमान होने का जो परिचय दिया है ना, मैं ज्यादा कुछ कहूंगी नहीं, आप खुद देख लीजिए। फिर इसके बाद बताऊंगी कि नरेंद्र मोदी की हार के लिए अब Kangana Ranaut खुद जिम्मेदार होंगी। देखिए स्क्रीन पर।
ऐसे यशस्वी प्रधानमंत्री, ऐसे युग पुरुष जिनका जन्म इस देश के उद्धार के लिए हुआ है, ना वो अपनी जेब में कुछ रखते हैं, ना वो अपने अकाउंट में कुछ रखते हैं, ना उनके कोई आगे है, ना उनके कोई पीछे है। दोस्तों, वो दिन में सिर्फ एक टाइम का खाना खाते हैं।
तो देखा आपने, Kangana Ranaut कह रही हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आगे पीछे कुछ भी नहीं है, ना उनके पास पैसे हैं, ना अकाउंट में शून्य बैलेंस है। और तो और मोदी जी तीन घंटे सोते हैं, साथ ही एक बार ही खाना खाते हैं और पूरा दिन जो है वो देश के लिए सोचते हैं। एक ऐसा व्यक्ति जो तीन घंटे सोकर एक बार खाना खा के, यानी पूरा समय जो उसका बाकी रहता है वो देश के लिए सोचे और दस सालों में देश की ये दुर्गति कर दे, तो भाई नहीं चाहिए तीन, आप तीन घंटे मत सोइए, आप आठ नौ दस घंटे सोइए, पर्याप्त नींद लीजिए, एक बार का भोजन मत खाइए, आप तीन चार पांच बार भोजन खाइए, लेकिन देश के लिए जो काम बतौर प्रधानमंत्री कर रहे हैं उस पद की गरिमा का मान रखिए और देश के लिए सचमुच कुछ करिए। इतने कम समय आप अपने आप को दे रहे हैं, अपने निजी जिंदगी को दे रहे हैं और देश के लिए आप इतना ज्यादा समय निकाल रहे हैं, बावजूद इसके इन समय में आप कर क्या रहे हैं? खैर ये तो एक अलग मुद्दा है, इस पर अगला अलग से वीडियो बननी चाहिए, लेकिन इस वीडियो में आज जिस विषय पर हम बात कर रहे हैं वो ये है कि प्रधानमंत्री की हार का जिम्मेदार अब खुद Kangana Ranaut होंगी, क्योंकि लगातार जो वो भाषणबाजी कर रही है, जो बातें कह रही है, मोदी जी का महिमा मंडन करना इनका उद्देश्य तो है, लेकिन मोदी जी भी आज सोच रहे होंगे कि इतना महिमा मंडन मत कर दीजिए कि कुछ भी फेंकते रहिए, क्योंकि जनता यहाँ पर मूर्ख नहीं है। मुझे लगता है Kangana Ranaut को ऐसा लगता है कि वो कहीं भी, वही बीच चौराहे वाली बात हो गई कि अपनी भाषा में वो डोगरी भाषा में कहती है, चार लोग आ जाते हैं और फिर बाद में वो कहती है कि लाखों में भीड़ उमड़ी थी। सुना था ना आपने? मुझे लग रहा है Kangana Ranaut को ऐसा ही लगता है कि वो जहां भी खड़ी हो जाएंगी भाषणबाजी कर देंगी और लोग तो मूर्ख है, उनकी बातों में आ जाएंगे और जो कंगना कहेंगी वही मान लेंगे। जनता ऐसी थोड़ी है, जनता आती है रैली में जरूर, लेकिन आपकी बातें सुनने के लिए कि आपने क्या कार्य किया है। आप जिस पार्टी से हैं प्रत्याशी, उस पार्टी के कार्य बताइए, साथ ही बताइए कि चुनावी मैदान में आप किस मैनिफेस्टो और किन वायदों के साथ मैदान में ताल ठोक रहे हैं। ऐसे बैठकर खड़े होकर कभी जनता के बीच घूमकर ये फालतू का ढकोसला जनता को बिल्कुल रास नहीं आता। खैर, आज मैं आपको बताती हूं कि Kangana Ranaut की जिम्मेदार यानी प्रधानमंत्री की हार का जिम्मेदार Kangana Ranaut कैसे होने वाली। Kangana Ranaut के झूठ को एक्सपोज करना पड़ेगा, डिकोड करना पड़ेगा, और इसके लिए मुझे कुछ आर्टिकल्स भी मिले हैं जिससे ये पता लगता है कि कितनी झूठी है कंगना। मैं जो खबर आपको बताने वाली हूँ उसे बताते हुए मुझे हंसी भी आ रही है और शर्म भी आ रही है कि ये क्या खबर दिखानी पड़ रही है। लेकिन Kangana Ranaut को एक्सपोज तो करना है ना, ये भी तो बताना है कि मोदी जी को कैसे हरवाएंगी कंगना, झूठ बोल बोल के, महिमा मंडन कर करके कर करके। मतलब ऐसा लग रहा था कि अतिशयोक्ति हो गई। मतलब अगर कोई किसी के बारे में बड़ाई कर रहा है, तारीफ कर रहा है, तो इतनी ही तारीफ की जाए ना जितना उस व्यक्ति ने काम किया हो, या थोड़ी बहुत और आगे प्रशंसा कर दी जाए। लेकिन आप इतनी अतिशयोक्ति, इतना अलंकार, इतना उपमा, इतना ज्यादा उसका महिमा मंडन कर दे, सारे उसमें सारे रस डाल दे, फिर कुछ अलग ही खिचड़ी बन जाती है, जैसा यहाँ पर हुआ Kangana Ranaut और मोदी जी के केस में। Kangana Ranaut ने सबसे पहले दावा क्या किया कि मोदी जी के आगे पीछे कुछ भी नहीं है, लेकिन एफिडेविट में तो मोदी जी यशोदाबेन का नाम लिखवाते हैं बतौर पत्नी। खैर, आ जाते हैं अब दूसरे मुद्दे पर, जिसमें उन्होंने दावा किया है कि मोदी जी के पास पैसे भी नहीं है, अकाउंट भी खाली है। स्क्रीन पर नजर डालिए, इस आर्टिकल में क्या लिखा है आपको दिखाती हूँ। देखिए, वन इंडिया के इस आर्टिकल में लिखा है कि एफिडेविट जो डिस्प्ले किया गया है इलेक्शन कमीशन के वेबसाइट के द्वारा, उसमें मोदी जी की टोटल असेट जो है दैट इज ऑलमोस्ट थ्री करोड़, और थ्री करोड़ में 2.85 करोड़ जो है वो एसबीआई में डिपॉजिट किया हुआ फिक्स डिपॉजिट यानी एफडी है, और बाकी असेट्स प्रधानमंत्री के पास फोर गोल्ड रिंग्स है 45 ग्राम्स की, जिसकी कीमत 2.67 लैक्स है, और कैश में कुल 52,920 है, यानी कुल मिला के जो है तीन करोड़ के मालिक है मोदी जी। तीन करोड़ क्या ही होता है आज के समय में, तीन करोड़ ही तो है। भूल गए राहुल गांधी ने क्या सवाल उठाए थे? राहुल गांधी ने बकायदा पूछा था कि प्रधानमंत्री की सैलरी कितनी होती है, वही दो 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 ढाई लाख होती है। लेकिन दो ढाई लाख अगर किसी इंसान की सैलरी है और वो कपड़े जो है इतने ज्यादा लाखों के करोड़ों के पहन रहा है, मशरूम इतने महंगे खा रहा है, फेशियल करवाता है इतने लाखों के, तो सारा खर्च जो है वो उठा कौन रहा है? इस पर एक अलग से जांच होनी चाहिए ना कि पहना जा रहा है कपड़े। और मोदी जी ये भी क्लेम करते हैं कि मैं जो भी जो भी खाता हूं, जो भी करता हूं, वो सारा मैं अपने पैसों द्वारा करता हूं। उसके बारे में भी आर्टिकल आपको पढ़ाऊंगी मैं कि मोदी जी क्या दावा करते हैं। तो फिर मोदी जी का दावा झूठा है या असलियत कुछ और है? ये जो कपड़े पहन रहे हैं, इनके जो शौक पूरे हो रहे हैं बतौर प्रधानमंत्री, उसके पैसे कहां से आ रहे हैं? Kangana Ranaut तो पोल पट्टे खोल रही है, बताइए। अब जैसे मेरे जैसा व्यक्ति या आम इंसान कोई भी Kangana Ranaut का भाषण सुनेगा जिसमें बोला गया मोदी जी के पास कुछ नहीं है, तो वो तो सर्च करेगा ना नेट पे कि मोदी जी की नेटवर्थ क्या है, मोदी जी का टोटल इनकम क्या है, और उसमें दिख गया तीन करोड़। तो जनता सोचेगी भाई तीन करोड़ तो कुछ भी नहीं है क्या? अब खुद जरा सोचिए कि कैसे झूठ बोलते हैं। अच्छा, इनकी एक और मंत्री है भारतीय जनता पार्टी की, जो एक बार डिनर हुआ था, खाना वाना खाया गया था, उसमें क्या बोल दिया था, कहा था कि मोदी जी जो है छह बजे के बाद खाना नहीं खाते। स्क्रीन पर नजर डालिए क्या कहा था उन, उस मंत्री ने। एबीपी की खबर है जिसमें लिखा है कि PM Modi in parliament canteen, PM Modi के साथ नए संसद भवन की कैंटीन में लंच करने वाले जी बीजेपी सांसद एल मुर्गन ने कहा कि खा, काफी खास दिन है, दिन में सिर्फ साढ़े तीन घंटे सोते हैं पीएम मोदी, शाम छह बजे के बाद नहीं खाते खाना। सांसदों संग लंच पर किया खुलासा। बहुत बड़ा खुलासा है हालांकि, बताइए छह बजे के बाद खाते ही नहीं मोदी जी। चलिए एक और पत्रिका दिखाती हूँ, उसमें क्या लिखा है मोदी जी के खान पान को लेकर। और ये जो पत्रिका है ना, इसमें रेफरेंस भी दिया गया है कि जो बुक है मोदी जी की, उससे बताया गया है कि खाना कब खाते हैं, क्या खाते हैं, क्या शौक रखते हैं। हाँ याद रखिएगा मोदी जी सिंपल आदमी है, जैसा कंगना दीदी ने कहा है। स्क्रीन पर नजर डालिए। दिनचर्या देखिए मोदी जी की, पांच बजे आधे घंटे योग, प्राणायाम, सूर्य नमस्कार सब करते हैं, फिर ब्रेकफास्ट खाते हैं, अदरक वाली चाय जो है वो जरूर पीते हैं, मस्ट है। सात बजे देश दुनिया के अखबार पढ़ते हैं, बिल्कुल रिपोर्ट पढ़ते हैं, मेल बॉक्स चेक करते हैं, फिर बारह बजे से पहले लंच कर लेते हैं और रात में दस बजे से पहले डिनर कर लेते हैं। यहाँ पे बकायदा कंगना ने कहा था कि एक बार खाते हैं मोदी जी, लेकिन ये अखबार की कटिंग तो कुछ और ही कह रही है। इसमें तो लिखा गया है कि दस बजे से पहले खा लेते हैं रात को, दोपहर को बारह बजे खा लेते हैं, ब्रेकफास्ट भी खाते हैं, अदरक वाली चाय भी कंपलसरी है। तो ये तो एक प्रॉपर नॉर्मल इंसान जैसा ही हुआ ना, क्योंकि आम आदमी भी तीन बार खाता है। अब वो बात अलग है कुछ लोग चार पांच बार खा लेते हैं, और वो भी बात अलग है कि कुछ लोगों को तीन रोटी की, तीन वक्त की रोटी भी नसीब नहीं होती, लेकिन ऑन एन एवरेज जो है एक हेल्दी डाइट मील जो है वो तीन माना जाता है। मोदी जी बाकायदा तीन खा रहे हैं, वो कोई त्याग कर देश के लिए काम कर रहे हैं। बात जो अफवाह फैलाई जा रही है, जो नैरेटिव सेट किया जा रहा है, यहीं पर ही झूठा साबित हो जाता है। एक तो मैंने आपको बताया नेटवर्थ वाली चीज, और दूसरी यहाँ पर खान पान वाली चीज भी एकदम फ्लॉप हो जाती है। चलिए एक और आर्टिकल पढ़ लेते हैं, हो सकता है आर्टिकल जो है ऑपोजिशन द्वारा फंडेड हो, ये भी तो आजकल आरोप लग जाते हैं ना। चलिए एक और अमर उजाला का ही पढ़ लेते हैं। अमर उजाला में लिखा है कि मोदी जी की डाइट में नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री के बाद से उनकी डाइट काफी ज्यादा चर्चा में है। चर्चा तो होनी है।
पीएम मोदी खान पान को लेकर काफी सख्त और मसालादार खाना जो है वो बिल्कुल नहीं खाते मोदी जी। गुजराती खाने और खिचड़ी नरेंद्र मोदी की मन पसंदीदा डिश है, मतलब एकदम चाव से खाते हैं। फेवरेटिज्म भी है यहाँ पर खाने में, ऐसा नहीं है कि त्याग कर रहे हैं, क्योंकि कहा जाता है ना एक व्यक्ति जो त्याग कर रहा है, देश के लिए सोच रहा है, वो थोड़ी सोचेगा खाने में उसका क्या फेवरेट है क्या नहीं। फिर मोदी जी की फेवरेट डिशेज है यहाँ पर गुजराती। दही हर डाइट में उनकी शामिल होती है, ये भी मस्ट है, एक चाय और दही। नोट करते जाइए मोदी जी क्या क्या खाते हैं। पीएम मोदी ने इंटरव्यू में ही बताया था अपनी डाइट में वो परोठा और हिमाचल प्रदेश के मशरूम को काफी पसंद करते हैं। काफी सारी क्वालिटी के हिमाचल प्रदेश के मशरूम उनको पसंद है और इसे डाइट में वो शामिल करते हैं। अब आते हैं शौक के ऊपर। खाने के अलावा भी मोदी जी के शौक होंगे ना। मोदी जी को कलाई घड़ियों का बहुत शौक है और फाउंटेन पेन का। नरेंद्र मोदी द मैन, जो उन पर किताब लिखी गई है, उसके अनुसार उन्होंने अपने शौक और कपड़ों के बारे में बताया, जिसमें उन्होंने बताया कि उन्हें शुरुआती दिनों से ही खुद को अच्छे कपड़ों में रखना और खुद को ग्रूम रखना बहुत पसंद है। एकदम नीट एंड क्लीन, फिट फाट रहते हैं मोदी जी। उसके बाद उन्हें हाफ स्लीव्स वाले कुर्ते वो के वो फैन है। बताइए, ज्यादा शौक नहीं है मोदी जी, एकदम न्यूनतम, सिर्फ तीन टाइम का खाना खाते हैं, सिर्फ घड़ी का शौक है, सिर्फ कुर्ते पजामे का शौक शौक है, सिर्फ अपने आप को ग्रूम एकदम बढ़िया चको एकदम चकोचौन से रहते हैं, चकाचक करके उन्हें पसंद है। ये तो बिल्कुल सिंपल सी बात हो गई ना। एक तरफ Kangana Ranaut ये दावा कर रही है कि मोदी जी तीन घंटे सोते हैं, और यहाँ मैंने जो आपको बताया पूरा आर्टिकल से, उससे ये पता चल रहा है कि मोदी जी के शौक ही खत्म नहीं हो रहे। हिमाचल प्रदेश के मशरूम एकदम क्वालिटी वाले, फिर पराठा भी उनका फेवरेट है, दही और चाय तो होनी ही चाहिए। मुझे ये बताते हुए भी शर्म आ रही है कि आज हम किस विषय पे बात कर रहे हैं, लेकिन आज बताना ये आपको जरूरी इसलिए है, और शायद आपको पता भी हो ना, आपको जाने की जरूरत भी ना हो। हमें क्या मतलब कोई अपनी निजी जिंदगी में क्या कर रहा है, या प्रधानमंत्री ही क्यों ना हो, प्रधानमंत्री आम काट के खा रहे हैं, चूस के खा रहे हैं, नहीं खा रहे हैं, ज्यादा खा रहे हैं, कम खा रहे हैं, इससे आम आदमी को क्या फर्क पड़ता है। लेकिन आप आम आदमी को आम आदमी को आम खिला पा रहे हैं नहीं, ये ज्यादा महत्व रखता है। क्या इस देश का आम आदमी आपकी तरह आम खा पा रहा है? अब वो काट कर खाए या चूस कर खाए वो सवाल नहीं है, लेकिन क्या वो आम खा पा रहा है? जिस प्रकार से इन्फ्लेशन यानी महंगाई इतनी ज्यादा है, बेरोजगारी का दर इतना ज्यादा है, अग्निवीर के जरिए आपने फौज में क्या कर दिया, नौजवानों के भविष्य के साथ खेलने का काम कर दिया, महिलाओं के सम्मान की बात आप करते हैं, लेकिन महिलाओं के सम्मान जब तार तार होती है उस पर एक शब्द नहीं निकलता है, और यही मोदी जी सारे शौक पालते। खैर, यहाँ विषय उनकी निजी जीवन नहीं है, विषय ये है कि Kangana Ranaut और Kangana Ranaut जैसे नेता जो सोचते हैं कि प्रधानमंत्री का महिमा मंडन, उनकी तारीफ, उनकी चापलूसी ये सारे काम कर लेंगे तो मोदी जी की नजरों में आ जाएंगे। हो सकता है कि थोड़ा प्रमोशन हो जाए, हो सकता है कि इस बार तो यहाँ से मंडी से प्रत्याशी बनाया गया है, अगली बार कुछ और प्रमोशन कर दिया जाए, सीधा भेज दिया जाए राज्यसभा या कुछ और बढ़िया इनके लिए ऑप्शन खोल दिया जाए। लेकिन ये प्रत्याशी भूल जाते हैं कि आम जनता जो है उनकी खासियत ही ये है कि वो आम है, और आम जनता का सबसे बड़ा हथियार उनका दिमाग, उनका मतदान करने का अधिकार होता है। और वो जब अपने मतदान करने के अधिकार का प्रयोग करता है तो अंधा होकर नहीं करता है, वो आपके भाषणों को एनालाइज करता है, इवेलुएट करता है और उसके आधार पर रैशनली, प्रैक्टिकली अपना डिसीजन लेता है। तो बार-बार आम आदमी को मूर्ख समझने और बनाने का इस, की जरूरत नहीं है। और Kangana Ranaut जैसे नेता आप लिख कर ले लीजिए, इनके जैसे नेता भारतीय जनता पार्टी में और भी है, नाम लेने की जरूरत नहीं है, लेकिन आपको खुद पता है कौन-कौन है जो किस जिस तरीके की भाषा शैली का प्रयोग करते हैं, बड़बोले हैं, और यही प्रधानमंत्री मोदी के हार का कारण बनेंगे। और ऐसा नहीं है कि प्रधानमंत्री तो एकदम फिट है, उनकी भाषा शैली एकदम अप्रतिम है, बिल्कुल भी नहीं। निश्चित तौर पर नफरती भाषण देने में इनके भारतीय जनता पार्टी के नेता कुछ नहीं है। अगर मुखिया ये कर रहा है तो इनके परिवार के सदस्य तो इस प्रकार का चाटुकारिता पैरवी तो करेंगे ही, लेकिन ये पैरवी करते करते मोदी जी की जनता को मूर्ख बनाने का काम अब आप छोड़ दीजिए कंगना जी, क्योंकि जनता ना आपकी बातों में कभी आई थी ना कभी आएगी। तो चलिए, आप क्या सोचते हैं Kangana Ranaut के इस भाषण पर, जो बातें उन्होंने की है और जिसका झूठ हमने इस वीडियो में एक्सपोज किया है, उस पर आपकी क्या राय है? कमेंट सेक्शन के जरिए मुझ तक पहुंचाइए। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, मिलती हूं आपसे ऐसे ही वीडियोस के साथ। धन्यवाद।